सुनाए हम वो गए हैं, फारूक गए हैं चलाने। जब मैं मैंने नमाज।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो आप लोगों ने सुना कि अब्बू कह रहे थे कि पानी की मोटर चला दो, मतलब सितारा पिटारा जानी औरत सो रही थी। अच्छा जाने नहीं कहना चाहिए, ठीक है। अच्छा वो सोते पड़ी है और देखो अब्बू का आए अभी दो दिन हुए, अब्बू को मोटर की फ़िक्र हो गई। सोचो सोचो, अब्बू को मोटर की फ़िक्र हो गई। अब थोड़े दिन में अब्बू को राशन की फ़िक्र हो जाएंगी, फिर थोड़े दिन में अब्बू को कपड़े बर्तन की फ़िक्र होगी, फिर थोड़े दिन में अब्बू को पूरे ही घर गृहस्थी की फ़िक्र हो जाएंगी। और अब्बू अम्मी मिल के इसके घर के काम करेंगे और ये सोएंगी, कस्टमर अटेंड करेंगी और घूमेंगी। जिसलिए इसने बुलाया है अम्मी अब्बू को, तो जाहिर सी बात है अगर ये लोग वो नहीं करेंगे तो फिर इनको बुला के फ़ायदा क्या है? तो फ़ायदा तो ये उठाएंगी ना, बुलाई है, जाहिर सी बात है। आप लोग ये सोचो कि ये बंदी कभी भी बिना फ़ायदे के किसी की भी मदद करती है, किसी के लिए कुछ भी करती है, नहीं ना? तो क्या अम्मी अब्बू को ऐसे ही ऐ वहीं सेवा के लिए, जन्नत जन्नत पाने के लिए इसके लिए बुलाई है? <laughs> नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसके लिए ना इसके बच्चे तलक के, इसके माँ बाप तो दूर की बात है, इसके बच्चे तलक के इसके लिए ना सिर्फ और सिर्फ डॉलर छापने की मशीन है। और ये नमूना तो आप लोगों ने देख ही लिया है। ये एजाज से जब मिलाने जाती थी तो एजाज इसके हाथ में नोटों की गड्डी देता था, तो इसके लिए ये मिलाने जाती थी, ठीक है। मतलब ये है मेरे कहने का कि ये अपनी बच्ची से भी तो डॉलर छाप रही है। हुँ? जब एजाज का इसका किस्सा नहीं आया था सामने, तो इसके जो आसपास के लोग हैं उन लोगों ने पिक्चरें वायरल की थी और इसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, इसने उन लोगों को कुछ नहीं कहा, बल्कि इसने सोचा वाह मैं तो वायरल हो रही हूँ। वो कहते हैं ना कि मोर जब पंख फैलाता है तो उसको लगता है मैं खूबसूरत लग रहा हूँ, लेकिन उसे नहीं पता कि वो नंगा हो रहा होता है। तो ये नंगी भी हो रही थी और ये वायरल भी हो रही थी, लेकिन इसने ये नहीं देखी कि मैं नंगी हो रही हूँ, इसने ये देखी कि मैं वायरल हो रही हूँ। अच्छा इसके अब्बू की दवा लेने के लिए मैंने जैसे कि बताया कि कोई भी साथ में नहीं गया, ठीक है। इसके अब्बू की दवा के लिए कोई साथ में नहीं गया, गया भी तो कौन, सितारा का जेठ। ये जो माया की मावली बेटी है ये भी नहीं गई, इसका हस्बैंड भी नहीं गया, हाँ, जो चमचे हैं Dilbar Babar वो भी नहीं गए, कोई नहीं गया, कोई भी नहीं गया। तो कौन गया, सितारा का जेठ, जो बड़े ही खराब ससुराल वाले हैं ना, वो गया साथ में। और दवा लेके आने के बाद वो समझा रहा था, नजमा जो झाड़ू वाली चुड़ैल है उसको समझा रहा था कि दवाई कैसे लेनी है। और उसी में उसने मौके का फ़ायदा उठाते हुए चार बॉक्स गोली के दो इंजेक्शन दिखा दी और बोली देखिए कितनी सारी दवा, अल्लाह मेरे अब्बू की कितनी सारी दवा। मतलब कि इसके अब्बू अभी सात साल से।
दवाइयाँ नहीं ले रहे थे। तो मैं याद दिला दूँ आप लोगों को कि मतलब ये पहले तो मैं ये बात पूरी कर दूँ कि ये ये जताना चाहती है कि लोग सऊदी में थे तो सलमा असगर ने ध्यान नहीं रखा, दवाई नहीं दिलाई, है ना, यही जताना चाहती थी। तो मैं आप लोगों को याद दिला दूँ कि जब लोग पाकिस्तान आए तो आप लोगों को वाली क्लिप याद है, ये दवाइयाँ दिखा रही थी सितारा, और ये खुद भी ये खुद भी दवाई दिखा रही थी कि देखो ये थैली भर के अम्मी की दवाई है, ये देखो थैली भर के अब्बू की दवाई है, है ना, याद आई ना वाली क्लिप, थैली भर भर के जो दवाइयाँ दिखाई जा रही थी। तो अम्मा दादी ये तूने वो थैली भर भर के जो दवाई थी वो तूने पाकिस्तान से भेजी थी, हम्म, या तेरे कोई और अब्बू है उन्होंने वहाँ पे पहुँचाई थी? वो सब दवाइयाँ कहाँ से आई थी? तू तो कह रही थी ना कि दवाई तो इनको पाकिस्तान आके नसीब हुई है। और जो तू कह रही थी कि बीच में अब्बू की तबीयत ख़राब थी तो चाचू दवाई लेने के लिए लेके गए थे, तो सच्चाई तो तुझे पता है उसके पीछे सच्चाई क्या थी। सलमा असगर बाहर थे, घर से बहुत ज़्यादा दूर थे लोग, और अचानक से इनको जैसे कि खांसी का मसला है, तकलीफ़ हो गई, तो नज़दीक के नज़दीक में कौन था, चाचू थे। इसके लिए उन लोगों ने चाचू को फ़ोन करके बताया, तो चाचू बोले आप लोग आ जाओ जब तक कि मैं लेके जाता हूँ। ये सीन हुआ था। बाकी ये कितनी बड़ी झगड़े लगाऊ और लोगों के घर तोड़ू औरत है वो तो आप लोगों को पता ही है। तो इसके लिए ये कह रही थी कि चाचू लेके गए, इन लोग नहीं लेके गए, जबकि इन लोग थे नहीं घर पे। इसके लिए इमरजेंसी में चाचू जल्दी पहुंच सकते थे तो चाचू लेके गए थे। खैर अभी इन लोगों को क्या ही कह सकते हैं ना, इनको सारी सच्चाई पता है, लेकिन इन लोग जानबूझ के कर रहे हैं बदनाम करने के लिए। हाँ तो मैं कह रही थी कि इतनी सारी दवाई भी दिखाई इन लोगों ने। और दूसरी बात, एक और क्लिप में आप लोगों को अगर याद होगी आप लोगों को, तो सलमा असगर अम्मी को लेके फार्म हाउस गए थे, किस लिए? ऊँटनी के दूध के लिए। और ऊँटनी का दूध उन लोगों को नहीं मिला था तो असगर बहुत परेशान हुआ था। मतलब इन लोगों का पूरा दिन ऊँटनी के दूध के लिए वहाँ पे टाइम पास हो गया था। किस लिए? अम्मा की दवाई के लिए। डॉक्टर ने या किसी ने कहा था या पता नहीं कोई तो भी बोला था कि इनकी तबीयत के वजह से कि ऊँटनी का दूध पिलाने का है इनको, तो ऊँटनी का दूध लेने के लिए दोनों मियाँ बीवी इतना परेशान हुए थे। तो ये बात मैं इसके लिए याद दिला रही हूँ ताकि इसके मुंह पे जूता पड़े। जिस तरह से ये झूठ झूठ इल्ज़ाम लगा रही है ना कि कोई ध्यान नहीं देता था वहाँ पे अम्मी अब्बू के ऊपर, तो इसके लिए मैं याद दिला रही हूँ कि इतना तो ध्यान देते थे लोग, दोनों मियाँ बीवी अम्मी को लेके ऊँटनी का दूध तक के लेने के लिए गए थे। तेरे पास तो इतना टाइम नहीं था कि तू तेरे अब्बू के साथ हॉस्पिटल चली जाती। और ये कह रही थी दो ही आदमी अलाउड थे। भाई कौन सा अभी कोरोना चल रहा है क्या, दो ही आदमी अलाउड थे? हाँ, दो ही आदमी अलाउड थे, ये कौन सी जगह पे मतलब रूल चल रहा है? चलो मान लेते हैं कि चल भी रहा है, तो वो दो आदमी में से एक तेरा हस्बैंड क्यों नहीं गया? हाँ, सितारा का कोई क्यों नहीं गया? हाँ, सितारा खुद क्यों नहीं गई? सितारा के दो चमचे हैं, उसमें से कोई क्यों नहीं गया? जब इतना ही तुम लोगों को ख्याल रखने का शौक़ है तो तुम लोग में से किसी को जाना चाहिए था ना। जैसे असगर और सलमा परेशान हो रहे थे, थोड़ा परेशान हो जाते, लेकिन नहीं, तुम लोग क्यों जाएंगे? तुम लोग के लिए तो लोग खाली कंटेंट है, है ना। बाकी तुम लोग को तो इंजॉय करने जाना था, इंजॉय करने के लिए पार्क में जाना था, इसके लिए तुम लोग अब्बू के साथ में नहीं गए। तो ये बात तो यहाँ पे साबित होती है कि सलमा ने और असगर ने बहुत ध्यान रखा था, बहुत प्यार किया था, बहुत उन लोगों ने अपने फ़र्ज़ निभाए थे। लेकिन लेकिन क्या कर सकते हैं ना, जब इंसान कच्चे कान का हो, सबसे पहली बात तो जब इंसान दूर हो, इंसान जब बहुत टाइम के लिए दूर हो जाता है ना, तो पिछली बातें भूल के नवी बातों की बातों में आ जाता है। तो जिस तरह से नजमा ने जो हरकतें की है ना, वो मैं आगे बताती हूँ आपको कि इसने क्या-क्या कांड कर चुकी है अपने अब्बू के साथ में। तो इंसान वो सब भूल जाता है और जो पास होते हैं ना उनकी कदर इंसान छोड़ देता है। तो यही हुआ है यहाँ पे कि सलमा ने जितना भी की ना, इन्होंने कदर उसकी नहीं की, और जो फ़ोन पे लपा चुपी चुम्मा चुपी कर रहे हैं ना, उन लोगों की बातों में आके अल्लाह की सर ज़मीन को छोड़ के यहाँ गंदगी में आ गए। इनकी, इनके साथ, इनका जो साथ है वो गंदगी है ना, तो इन लोग मियाँ बीवी गंदगी में आ गए इनकी बातों में आके। लेकिन हाँ, ये बात भी हुई आज इसने अ, अम्मी से ये भी पूछा कि आप पाकिस्तान से वापस चले जाओगे सऊदी? अम्मी बोली नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, मैं उम्रा करने के लिए रमज़ान में हम चलेंगे उम्रा करने के लिए, बाकी अम्मी नहीं जाएंगी। तो देखते, मैं तो खुद चाहती हूँ कि मतलब मैं दुआ करती हूँ कि अम्मी ना ही जाए, ना ही जाए, क्योंकि जो बच्चे इतनी कदर करते हैं, इतना ध्यान रखते हैं, जब वो बच्चों की आपको कदर नहीं है तो आप ऐसे गंदे उड़े लोग के और गंदे माहौल में रहो ताकि आप लोगों को एहसास हो, आप लोगों को अपनी औलादों की कदर हो कि उन लोग क्या थे और ये लोग कितने गिरे हुए और क्या लोग हैं। इतना ज़्यादा एक्टिंग करके बता रही थी मुझे कुछ नहीं चाहिए, अब्बू मिल गए, सारा जहां मिल गया, कुछ नहीं चाहिए। और ये भी जता रही थी ना कि अब्बू को अम्मी को खर्ची के लिए पैसे नहीं मिलते थे, उनका वहाँ पे ख्याल नहीं रखा जाता था और वो पैसे के लिए बहुत वहाँ पे मोहताज थे। तो आप लोगों को मैं ये भी बता दूँ कि अगर मोहताज होते ना तो अम्मी इतने सारे गिफ्ट नहीं लेकर आती, जो ये हलकट की तरह गिफ्ट जमा कर रही थी, बटोर रही थी, तो वो वहाँ पे ख़रीद के लेकर आए हैं, ना कि भीख में किसी ने दिया है कि जाओ अपनी बहू को और पोती को, बेटी को और सारे गांव को बांटो। तो ये सब पैसे अम्मी कोई मजबूर नहीं है ना अब्बा कोई मजबूर है ना उन लोग पैसे की तंगी में है, सही है। बाकी अम्मी अब्बू का जो भाड़ा आता है उनके ज़मीन का, प्लॉट का, घर का, वो तू किस तरह से बैठ के चाट के खाती है वो तो तुझे भी अच्छे से पता है ना झाड़ू वाली चुड़ैल, तो क्यों इतनी ओवर एक्टिंग करती है। अच्छा चलो, अ, ये बात भी आप लोग देखो कि ये सलमान के लिए कितना गंदा गंदा बोल रही है और कह रही है कि अ, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, मैंने तो कुछ भी नहीं बोला, मैंने ज़रा सा बोला तो तुमको बुरा लग गया, तुमको गुस्सा आ गया, तुम लाइव में आके कह रहे हो कि मेरा हस्बैंड अपनी बहन के दरवाजे में पड़ा है, अपनी बेटियों का ध्यान नहीं रखता, तो मेरा हस्बैंड है मेरी मर्जी। तो तू फिर जब तेरा हस्बैंड तेरी मर्जी, तेरी मर्जी से वो अपनी बहन के दरवाजे में कुत्ता बन के पड़ा है हंडी हिलाते, तो तू कौन होती है फिर दूसरों के घरों में ताक झांक करके उनके घरों में दखल अंदाजी करने वाली। आखिरकार तूने उनके घर में झगड़ा लगा के माँ बेटी को, सास ससुरे को, बेटे को, बाप बेटे को, सबको अलग कर दी। हो गई तेरे कलेजे में ठंडक, हम्म? कर दी ना आखिर में। तू जो हर दो घंटे में कॉल करती थी, अब वो नाले में गिर के मर गई, अब वो गटर में गिर के मर गई, अब वो मुंह काला कर ली। ये जो तू फ़ोन कर कर के धमकियां लगा लगा के कान भरती थी, तो अब हो गया तुझे सुकून। घर तोड़ दी उन लोगों का, सात साल से उन लोग एक साथ रह रहे थे। आखिरकार तूने तेरी लंबी नाक घुसेड़ के पिटारा के गेम में शामिल पूरी तरह से होके आखिरकार तूने एक घर तोड़ दी, एक फैमिली को अलग कर दी ना। और जो तूने की है ना वो तुझे सूद समेत ऊपर वाला वापस भी देगा, टेंशन नहीं लेनी। और बोल रही है कि ना मेरे हस्बैंड को ना चैनल का लालच नहीं है। <laughs> इतना अच्छा जोक मारी ना इसने बोल के कि चैनल का लालच नहीं है इसके हस्बैंड को। बिना लालच के ही लोग जवान जवान बेटियों को अकेले घर में छोड़ के यहाँ आके टॉयलेट साफ कर रहे हैं, डायपर बदली कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमको चैनल का लालच नहीं है। वाह भाई वाह, बड़ी अच्छी बात कही, हजम नहीं हुई लेकिन, क्योंकि ये बात में दम नहीं था। ठीक है, लालच कितना है कितना नहीं है, किस तरह से तुम लोग यहाँ पे आके भिखारी की तरह पड़े रहते हो ना, वो लालच कितना है कितना नहीं है वो उसी में दिख जाता है। और दूसरी बात, सलमान को कह रही है कि तुम भी तो वहाँ जाके बैठे हो, ये है वो है, तुम्हारी बीवी बच्चे भी तो आ, उसकी नानी के पास बच्चे रह रहे हैं और बीवी माँ के पास रह रही है, तो लोग उनके माँ बाप के पास रह रहे हैं बेटा। ऐसी तुम्हारी तरह कोई गैर मर्दों के पास में तो सलमान के बीवी बच्चे नहीं पड़े ना, जैसे तेरी बेटियां अभी गैर मर्दों के पास पड़ी है। फारूक यहाँ पे जब दलाली के काम में पड़े रहता है तो तू जैसे गैर मर्दों के साथ में बाइक पे घूमती है, खेतों में मुंह काला करने जाती है, उस तरह से तो उसके बीवी बच्चे नहीं पड़े।
तो ताना देना है तो थोड़ा ढंग का दे। ये कौन सी जलालत करती है तू, शर्म नहीं आती? डूब के मर जाती। ऐसी सब बातें करने से अच्छा डूब के मर जाती तू। सफाई इतनी अच्छी दे रही थी ना कि मेरी कज़न है, मेरी कज़न है, वो संभाल रही है बच्चों को। कज़न मतलब कज़न को काम धंधे नहीं है, उसके बच्चे नहीं है, उसका हस्बैंड नहीं है और उनके घर में काम नहीं है, है ना। उन लोग इनके नौकर लगे पड़े हैं जो इसके बच्चे संभालेंगे। वाह भाई वाह, तेरी तरह मतलब जैसे सितारा तुम लोगों को भर रही है वैसे तू तो नहीं भर रही होंगी ना तेरी कज़न को, तो वो क्यों तेरे बच्चे संभालेंगी? साफ साफ बोलना, अल्लाह के भरोसे छोड़ के भाग के इधर आ गए मियाँ बीवी, जो किसी के भी साथ में कहीं पे भी कुछ भी कर सकते। जब इनके आपस के रिश्तों में ही भरोसा नहीं है, आप लोग खुद सोचो, इनके आपस के रिश्ते में ही भरोसा नहीं है। इतनी सारी बातें हैं ना जो हमें खुल के कहने को भी शर्म आती है। इनके घर के अंदर ही इतने बड़े बड़े कांड इतनी इतनी सी बच्चियों के साथ में हो जाते हैं और करने वाला कोई दूसरा नहीं, इनके खुद के अपने होते। तो सोचो कि ये कह रही है कि मेरी कज़न के पास में बच्चे हैं, तो कज़न बोले तो फिर तो दूर का रिश्ता हो गया। हाँ, यहाँ पे तो सगे मामू नहीं है उनके हुए, तो इसको इतना भरोसा है कि कज़न के पास में इसकी जवान जवान बेटियाँ सेफ है। सब पता है नज़मा, सब पता है किसके पास छोड़ के आई है, तेरी बेटियों का क्या हाल चाल है, उन लोग क्या कर रहे हैं, आगे जाके तुझे क्या फल मिलने वाला है, सारा कुछ पता है। अगर कोई तुझे इस बात के लिए टोकता है ना तो तुझे ये सोचना चाहिए कि बच्चियों की जो इज्जत आगे जाके ख़राब हो जाएंगी तो उससे लोग रोकना चाहते हैं कि बच्चों की इज्जत बचे, उनके नाम ख़राब ना हो। उल्टा तो तू तो टोंट में ले लेती है, तो फिर अच्छी बात है भाई, सितारा तो बड़ी बने तेरी बेटियां। जैसी सितारा है ना, जो सितारा बनी है ना, उससे चार हाथ आगे तेरी बेटियां बने sitara yasin, दूसरी सितारा बने लेकिन चार हाथ आगे वाली। बस अब खुश है तू। के ब्लॉग में ना एक चीज़ मैंने देखी कि सितारा और इसकी जो अम्मी है सितारा की, इन लोग जब पार्क में गए थे तो यहाँ पे ये पूछ रही है अम्मी कैसा लग रहा है, तो वो सीन देख के मुझे दिमाग में ये बात आई कि यहाँ पे सीन तो देखो, गौर से देखो कि अम्मी जो इतनी उम्रदार है वो अबाए में है और बेटी देखो तो वो बिना अबाए के, आ, मतलब अजीब है ना, अजीब कहानी चल रही है, अजीब दस्तूर चल रहे हैं इनकी फैमिली में। और अम्मी अप्रिशिएट तो इस तरह से कर रही है कि पता नहीं बेटी कौन सी हज्जन बन गई है, कौन से ऐसे मेडल ले ली है और कौन सा ऐसा तीर मार ली है जो उसको इतनी पप्पियां दी जाए कि बेटी और बड़ी हज्जन बनना, बेटी और आगे बढ़ना और बड़ा मेडल लेकर आना। वाह भाई वाह, मुझे तो उम्मीद ये थी।
कि अम्मी आएंगी ना तो फिर इसको अबाया पहनाएंगी, इसको कहेंगी बेटा जो चोंच निकले हुए होठ है ना उसको सही करा ले, नाखून उखून काट ले, जो चार दिन के लिए नमाज नमाज कर रही थी बेटा तू एक्टिंग के तौर पे तो वो सही में कायम कर ले, नमाज कायम कर, झूठ बोलना बंद कर, तेरे मुंह पे देख मेरा बच्चा, मेरा बच्चा तेरे मुंह पे देख कितनी फिटकार पड़ रही है, है ना, आए दिन तेरे फोटोएं लीक होती है, तेरी वीडियो लीक होती है, तौबा कर ले और सीधी हो जा और अच्छी अच्छी ब्लॉगिंग कर, छिछोरापना बंद कर दे मेरा बच्चा। मैं सोची थी ऐसा कुछ बोलेंगी लेकिन <clears throat> sorry मुझे नहीं पता था कि अम्मी आके और ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगी। चल मेरा बेटा बिना बुरके के बिना अबाए के चल, मैं पहनती हूँ अबाया लेकिन तू बिना अबाए के नाच मेरे साथ में चल के। मतलब अम्मा नहीं नाच रही थी, ये नाच रही थी ना वहाँ, मतलब यहाँ वहाँ जाना, इसके घर जा, उधर जा, उधर जा, इधर जा, तो ये नाचना ही हुआ ना। अबाया तो इसने सिर्फ इसके लिए लेके रखा है, जब कस्टमर पे जाएंगी ना और होटलों में जाती है तो मुंह भी तो इसको कवर करना होता है, cctv में कहीं इसका मुंह नहीं आ जाए ना। अबाया सिर्फ उसके लिए लेके रखी है ना सितारा ने, तो वही टाइम पे पहनती है। जब ये अबाया पहनती है ना तो समझ जाया करो कि या तो ये मुंह काला करने के लिए जा रही है या तो फिर इसने चार दिन पहले के कपड़े पहनी हुई है जो इसे पब्लिक को नहीं दिखाना है, बस वही टाइम के लिए ये अबाया यूज़ करती है। बाकी तो ये बिना अबाया के। और अम्मी तो आके मस्त अप्रिशिएट कर रही है और सोने पे सुहागा झाड़ू वाली चुड़ैल। अच्छा ये दो दिन से तो इतने नखरे कर रही थी, अम्मी मैं जाऊँ, अम्मी मुझे जाने नहीं दे रही, सितारा मुझे जाने नहीं दे रही। आज तो अब्बा ने बोल दिया कि चली जाओ अपने घर पे, मुंह काला करो, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। तो फिर कह रही है कि देखूंगी अब्बू का ऑपरेशन है ना, मेरा दिल नहीं कर रहा जाने, फिर अब्बू कॉल करते हैं ना तो मुझे बेचैनी हो जाती है, मुझे अ, मतलब फ़िक्र हो जाती है, अब्बू को कोई ना कोई चाहिए ना, तो मैं सबसे ज़्यादा चाहती हूँ, तो मैं कैसे चली जाऊँ। अब जाने बोल रहे तो जाना मनहूस, अपने घर पे जा, बेटियों का ध्यान दे, कहीं कुछ कम ज़्यादा ना हो जाए मनहूस औरत। अच्छा हाँ मैं ये एक बात बता दूँ फिर वीडियो एंड करते हैं। जैसे कि मैंने कहा था ना कि मैं आगे बताती हूँ कि नज़मा ने अपने अब्बू के साथ में किया क्या था। ये नज़मा ने, उम, अगर ये बात झूठ है ना तो नज़मा तू, अ, कसम खाना अपनी बेटी के सर पे हाथ रख के, अ, मुझे मत जवाब देना, बस व्लॉग में भी मत दिखाना, बस तू अपने से ना कसम खा लेना कि ये बात झूठी कि तूने तेरे अब्बू के ऊपर हाथ उठाई थी, तूने तेरे अब्बू की दाढ़ी पकड़ के मारी थी, इतना मारी थी तूने कि तेरे अब्बू का शर्ट फट गया था। अब इस बात के लिए तू कसम खाना कि तूने ये कांड नहीं किए, तूने ये हरकत नहीं की है, ठीक है। जो तू आज इतनी अच्छी बन रही है ना तो वो दिन याद कर पहले तू कि तुझे कितनी मोहब्बत है तेरे अब्बू से ना, और तू कितनी लालच में अभी ये सब जलील पना कर रही है ना अच्छी बनने की, और अब्बू आ गए तो जन्नत मिल गई वाला जो सीन तू क्रिएट करके दिखा रही है ना, तो वो वाला सीन पहले याद कर, वो वाले दिन याद कर जब तूने तेरे अब्बू को मारा था, दाढ़ी नोच के मारी थी तूने, इतना मारा था कि शर्ट फट गया था तेरे अब्बू का, ठीक है। तो अपनी औकात में रह, ज़्यादा भी है ना जाहिलियत मत कर, ज़्यादा मत गिर पैसों के लिए, ये पैसे यहीं रह जाएंगे, कब्र में नहीं आने वाले, और ना सितारा आएंगी तेरी कब्र में। तो थोड़ा तो खुदा से डर, बेशरम औरत। तो ये झाड़ू वाली चुड़ैल की और भी बहुत सारी बातें हैं, इंशाल्लाह हम थोड़ी थोड़ी करके सब लेकर आएंगे। ये जो इतनी अच्छी बन रही है ना, इसको आईना दिखाना तो बनता है ना। तो ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।